हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education teach ashok में। तो देखिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो जो है आप सभी संविदा आउटसोर्सिंग, दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले सारे कर्मचारियों के लिए जो है आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है। तो तो फ्रेंड्स, अगर आप भारत के एक संविदा आउटसोर्सिंग, दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारी हैं तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि जल्द ही जो है पूरे भारत के सभी राज्यों में नियमावली 2011 लागू होने जा रहा है। और देखिए फ्रेंड्स, इस संबंध में जो है सुप्रीम कोर्ट द्वारा भी आदेश दिया गया था। और देखिए फ्रेंड्स, इस संबंध में जो है केंद्र सरकार द्वारा भी हरी झंडी मिल गई है। और फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि जल्द ही जो है भारत के सभी राज्यों में इस नियमावली 2011 का असर देखने को मिलेगा। तो आइए फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि ये जो नियमावली 2011 है इसे जो है कब तक सभी राज्यों द्वारा लागू किया जाएगा, उसके बाद जो है कौन-कौन से राज्य इसे लागू कर दिए हैं। और फ्रेंड्स नियमावली 2011 से आप सभी संविदा आउटसोर्सिंग, दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारियों के मानदेय पर और उनके परमानेंट पर क्या असर पड़ेगा, इन सारी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताएंगे। और फ्रेंड्स शॉर्ट फॉर्म में जो है आप लोगों को इस नियमावली नियमावली 2011 के बारे में भी बताएंगे कि ये जो नियमावली 2011 है ये जो है आप लोगों के लिए क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन सारी चीज़ों के बारे में जो है आज के इसी वीडियो में बताएंगे। लेकिन फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो देखने के बाद जो है वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि इस नियमावली 2011 के तहत जो है या इसके द्वारा जो है भारत के सभी राज्यों के संविदा आउटसोर्सिंग, दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारियों को परमानेंट किया जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, आप लोगों को जो है जल्द ही बता देते हैं कि नियमावली 2011 क्या है, उसके बाद जो है इसके बारे में हम आप लोगों को सारी जानकारी देंगे। फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि 2011 में जो है संविदा आउटसोर्सिंग, दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारियों के लिए नियमावली 2011 लागू किया गया। और देखिए फ्रेंड्स, इस नियमावली के तहत जो है 2011 तक जिस भी संविदा आउटसोर्सिंग, दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारियों द्वारा 10 वर्ष की सेवा पूरी कर ली गई थी या जिनकी ज्वाइनिंग 2011 तक हुए 10 वर्ष हो चुका था, उन सारे लोगों को जो है इस नियमावली 2011 के तहत परमानेंट कर दिया गया था। फ्रेंड्स इसके लिए जो है कोई रूल रेगुलेशन नहीं था, केवल और केवल एक ही रूल था कि 2011 तक आप लोगों के द्वारा 10 वर्ष पूरा किया जाना रहना चाहिए। तो ऐसे ही जो है ये जो नियमावली है ये 2013 में आया, फिर 2016 में भी आया। आप लोगों को बता दें कि जब ये नियमावली 2016 में आया तो इसमें जो है कुछ संशोधन किया गया, इसकी जो समय सीमा है इसे 5 वर्ष कर दिया गया। और फ्रेंड्स इस पर जो है सुप्रीम कोर्ट द्वारा पूरी तरीके से रोक लगा दिया गया था।
फिर से फ्रेंड्स इस नियमावली में जो है संशोधन करके इसे जो है 2018 में फिर से पारित किया गया। फ्रेंड्स फिर से जो है इस नियमावली 2018 में 2011 का ही समय सीमा अपनाया गया। फिर से जो है ये प्रक्रिया इसमें चेंज करते हुए ये लागू किया गया कि 2018 तक जिस भी संविदा आउटसोर्सिंग दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारी द्वारा 10 वर्ष की सेवा पूरी कर ली गई हो, उन सारे लोगों को जो है परमानेंट कर दिया गया था। और फ्रेंड्स फिर आप लोगों को बता दें कि ये जो नियमावली है ये लगभग छः सालों तक नहीं आई। और फ्रेंड्स इस नियमावली को लेकर जो है अब 2024 में सुप्रीम कोर्ट द्वारा फिर से आदेश दे दिया गया है। और फ्रेंड्स सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो है ये आदेश केंद्र सरकार को दिया गया है। केंद्र सरकार को जो है इस नियमावली 2011 को भारत के सभी राज्यों में लागू करने की बात की गई है। और देखिए फ्रेंड्स अब ये जो नियमावली 2024 में आएगा इसे जो है नियमावली 2024 नाम दिया जाएगा। और इस नियमावली के तहत जो है जितने भी संविदा आउटसोर्सिंग दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारी हैं, चाहे वह भारत के किसी भी राज्य के हैं, तो अगर उनके द्वारा जो है 2024 तक 10 वर्ष की सेवा पूरी कर ली गई हो, यानी कि 2024 तक उनकी ज्वाइनिंग हुए अगर 10 वर्ष हो चुका हो, तो उन सारे लोगों को जो है परमानेंट कर दिया जाएगा। इसमें जो है किसी भी तरीके का कोई भी भेदभाव नहीं होगा। और आप लोग जो है ये पूरा न्यूज स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और फ्रेंड्स इसके साथ में आप लोगों को बता दें कि दो राज्य ऐसे हैं जिनके द्वारा जो है इस नियमावली 2011 को लागू करने की सहमति बन गई है। और इसमें जो है पहला राज्य यूपी है और दूसरा राज्य जो है झारखंड है, जैसा कि आप लोग इस स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि ये जो नियमावली है ये केवल और केवल दो ही राज्यों में लागू होगा। ये जो नियमावली है ये भारत के सभी राज्यों में लागू होगा। आप लोगों को बता दें कि ये जो है ये हाई कोर्ट द्वारा नहीं बल्कि ये जो है ये उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा ये आदेश केंद्र सरकार को दिया गया है। और फ्रेंड्स इसके लिए जो है 15 अक्टूबर का समय दिया गया है। और फ्रेंड्स 15 अक्टूबर के पहले ही जो है भारत के सभी राज्यों को इस नियमावली 2011 को लागू करना पड़ेगा। और इस नियमावली 2011 के तहत ही जो है इन सारे संविदा आउटसोर्सिंग दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारियों को परमानेंट किया जाएगा। हालांकि फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि ये जो नियमावली 2011 है ये आप लोगों के लिए किसी अमृत से कम नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स जब नियमावली 2011 को लागू किया जाएगा तो फ्रेंड्स आप लोगों को जो है एक राज्य कर्मचारी का दर्जा दे दिया जाएगा। यानी कि फ्रेंड्स राज्य कर्मचारियों को जो भी सुविधाएं दी जाती है राज्य सरकार द्वारा, ये सारी सुविधाएं जो है आप लोगों को दी जाएगी। साल में जो है आप लोगों का दो बार मानदेय बढ़ेगा, उसके बाद आप लोगों को जो है महंगाई भत्ता का लाभ मिलेगा, आप लोगों को जो है बोनस वगैरह मिलेगा।
ये इन सारी चीज़ों का लाभ जो है आप सभी लोगों को मिलेगा। यानी कि फ्रेंड्स, एक राज्य कर्मचारी को जो भी सुविधाएं राज्य सरकार द्वारा प्रोवाइड कराई जाती है, ये सारी सुविधाएं जो है आप सभी संविदा आउटसोर्सिंग, दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारियों को भी प्रोवाइड कराया जाएगा। यही जो है इस नियमावली का सबसे बड़ा जो है असर रहेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप जो है भारत के किसी भी राज्य के संविदा आउटसोर्सिंग, दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारी हैं तो आप लोगों को जो है जल्द ही इस नियमावली 2011 के तहत जो है परमानेंट कर दिया जाएगा। और फ्रेंड्स, जो नियमावली 2024 में आएगी इससे जो है नियमावली 2024 नाम दिया जाएगा। और इस नियमावली के तहत जो है जिस भी संविदा और दैनिक वेतनभोगी या ठेके पर काम करने वाले कर्मचारी द्वारा 2024 तक 10 वर्ष की सेवा पूरी कर ली गई हो या जिनकी ज्वाइनिंग हुए 2024 तक 10 वर्ष अगर पूरी हो चुकी हो तो उन सारे लोगों को जो है इस नियमावली के तहत परमानेंट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को जो है ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। तो वीडियो के संबंध में क्या राय है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के बाद जो है आप लोग इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फिर चलिए अगले वीडियो में मिलता है किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।